आपकी कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है, लोगों तक पहुंचनी चाहिए। पिता ने बोला बिना नशे के चीर फाड़ नहीं हो सकता, बेटी ने कहा मैं कर दिखाऊंगी।
मेरी बेटी हमेशा, मैं पूछती हूँ ना, जब भी पूछती हूँ बड़ी होके क्या बनोगी, वो हमेशा बोलती है मम्मी मैं डॉक्टर ही बनूंगी बोलती है। तो मैं ना, मेरे आंख से आंसू भी आ जाते हैं। शायद कोई अच्छे मेरे पूर्वजों का प्रतापी फल है जो मेरे को मेरे पिताजी थ्रू मतलब आशीर्वाद भी मिल रहा है। मैं रहूं या ना रहूं, लेकिन युगों युगों तक मेरा नाम नरहरपुर में रहेगा।
नमस्कार, मैं हूं रसिका पांडे और आज पहुंची हूं नरहरपुर। अब आप सोच रहे होंगे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के बाहर रसिका क्या कर रही है। नरहरपुर में आपको बताऊंगी एक ऐसी महिला की कहानी जिसने अब तक बारह सौ से ज्यादा पोस्टमार्टम कर लिया है। हम लड़कियां खून देख के भी डर जाती है, लेकिन ये महिला किसी से नहीं डरती। और महिला ने किया क्यों? सिर्फ पिता से शर्त लगी थी कि नशे में ही बस पोस्टमार्टम नहीं हो सकता, बिना नशे के भी पोस्टमार्टम किया जा सकता है। तो चलिए नारी शक्ति में बताएंगे इनकी कहानी। आपकी कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है, लोगों तक पहुंचनी चाहिए। पिता ने बोला बिना नशे के चीर फाड़ नहीं हो सकता, बेटी ने कहा मैं कर दिखाऊंगी।
जी
और दो हज़ार चार में पहली बार किया था शायद पोस्टमार्टम, है ना?
जी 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 जी
तो सच में बिना नशे के कर ले रही हैं, मतलब क्योंकि आरोप भी लगते होंगे कि कहीं संतोषी दुर्गा अंदर नशा करके तो नहीं जाती है।
बिल्कुल। जी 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 आरोप तो बहुत सारे लगते हैं, लेकिन वो सब आरोप को बेबुनियाद करते हुए मैं अपने काम को अंजाम दे रही हूँ और बिना नशा किए हुए कार्य को बखूबी कर रही हूँ।
हाँ, हम्म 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 चलिए चलते चलते बात करेंगे क्योंकि वहां पहुंचना भी है।
जी जी जी
तो आखिर ऐसा क्या हुआ था, मतलब आप पिता को क्यों मना की? क्योंकि आपने पिता से अपने कहा था ना शराब मत पीजिए, बिना नशे के पोस्टमार्टम करिए, तो पिताजी बहुत शराब के आदी थे क्या?
जी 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 यही स्वास्थ्य विभाग में ही थे, स्वीपर पोस्ट में।
हाँ हाँ, हम्म
तो शराब के आदी ही थे, नशा ही करते थे और पोस्टमार्टम करते थे।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने उनसे एक दिन बोला कि आपकी तो छह बेटियां हैं, बेटा नहीं है, अब नशा मत किया करो, इससे सेहत भी बिगड़ती है और आपका सेहत भी बिगड़ सकता है, आप नशा मत करिए, ये कार्य बिना नशा से भी किया जा सकता है।
हम्म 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 हम्म
ये बात मैंने पिताजी से शर्त रखी थी कि बिना नशा किए भी ये कार्य को बखूबी किया जा सकता है।
हम्म हम्म तो इतने सालों से बखूबी ये कार्य कर रही हैं, कभी ऐसा लगा कि अब शायद नहीं कर पाऊंगी?
जी जी जी। नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा कभी नहीं लगा, क्योंकि मेरे सास ससुर मेरे सपोर्ट किए, मेरे पति सपोर्ट किए और सभी लोग का धीरे धीरे सपोर्ट ऐसे ही चलता रहा, तो मैं धीरे धीरे आगे ही बढ़ते गई और ये काम को बखूबी ईमानदारी से मैं काम को कर रही हूँ अभी तक।
कभी कोई मन में डर? हम्म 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 अच्छा, नक्सल प्रभावित क्षेत्र है नरहरपुर।
जी
यहाँ पर कई ऐसे केस आते होंगे जो कई बार नक्सलियों के होते होंगे, नक्सलियों का पोस्टमार्टम करना पड़ता है।
जी
कई बार हमारे जवान होते होंगे जो कई बार नक्सल जैसी शिकार के वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है और उनका पोस्टमार्टम करना होता है।
जी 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 जी
तो जब कई बार अटैक होता है, कुछ दिन पहले आपके कांकेर में एक नक्सलियों पर बड़ा हमला किया गया था और नक्सलियों को खत्म करने की कोशिश जिसमें थी, उनतीस नक्सली मारे गए थे, उनका पोस्टमार्टम आपने किया था, उस टीम में थी आप?
जी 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 जी, मैं उस टीम से यहाँ से मैं बुलाई गई थी और कांकेर से भी गए थे स्वीपर, रायपुर से भी गए थे और नरहरपुर से भी, बासनवही से भी, अमोड़ा से भी और भानु प्रतापपुर से।
हम्म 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 हम्म
ऐसे हम कुल मिला के दस स्वीपर थे और दस स्वीपर में से सबसे रिकॉर्ड तोड़ मेरा ही पी एम रहा है।
हम्म हाँ।
मैंने आठ केस किए और बाकी उन लोग कोई किया चार, कोई किया पाँच, ऐसे करते हुए उनतीस केस हम लोग दो दिन ढाई दिन में ख़त्म किए।
अच्छा। हम्म अच्छा।
जी, एक एक केस ढाई ढाई तीन तीन घंटा में ख़त्म करते थे और मॉर्निंग नौ बजे जाते थे और वही रात में दस बजे वापस आते थे।
हम्म अच्छा, तो एक बात बताइए, रिकॉर्ड तोड़ पोस्टमार्टम करना, या तो रिकॉर्ड बनाने की तैयारी कर रही हैं संतोषी दुर्गा जी आप, या तो डर वर लगता ही नहीं है, अब लगता है कि पिताजी भी यही करते थे, मुझे भी करना है।
जी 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 जी
बता रही हैं छह बहनें रही हैं, सबसे बड़ी आप ही हैं शायद, है ना? पूरे परिवार को भी चलाना था, तो नरहरपुर ही आपका मायका है, तो आप यहीं रहती हैं?
हाँ, मेरा जी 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 यहीं ही रहती हूँ मैं।
हम्म हम्म तो डर नहीं लगता है?
जी जी। बिल्कुल डर नहीं लगता मैम।
कभी रात में घर में हो, बच्चों के साथ खेल रही हूँ या सोने का वक्त हो गया हो और कोई ऐसी घटना घटी और आपका मोबाइल बजा, तो क्या मन में पहला ख्याल आता है आपके?
जी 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 जी।
कि कहीं हॉस्पिटल से तो फोन नहीं होगा?
नहीं को जी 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 जी, अगर हॉस्पिटल से कॉल आता है तो मैं बेझिझक उठ के आ जाती हूँ, रात में भी कॉल आने से, और एक बार मिल के देख के चली जाती हूँ।
हम्म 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 हम्म
कॉल आने से तो जाना ही पड़ता है, दिन हो या रात हो।
हम्म
और ये सेवा मैं करती हूँ और मैं देख के चली जाती हूँ।
हम्म
और मॉर्निंग को सुबह पी एम करती हूँ मैम।
अच्छा, ठीक है, तो चलिए अब मर्चुरी चलते हैं।
जी जी
जब महिला होके इतना बहादुरी का काम कर लेती हो, कभी ऐसा होता है ना कि जब हम किसी को मरा हुआ देख लेते हैं या फिर किसी डेथ की न्यूज़ सुन लेते हैं तो लोगों को सपने में दिखने लगता है, तो इतने पोस्टमार्टम किए हैं आपने, कभी डरावना सपना या कुछ सताता तो नहीं है ऐसा?
जी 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 नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं।
हाँ?
<laughs> नहीं नहीं।
आपके चेहरे को देख के मेरे को बिल्कुल नहीं लग रहा कि आपको थोड़ा भी डर लगता है।
<laughs> बिल्कुल डर नहीं लगता मेरे को।
क्या खाती थी, ऐसी कैसी हैं?
डर क्या चीज़ है, डर क्या चीज़ है वो बिल्कुल मेरे अंदर है ही नहीं।
हम्म
जो कि जितना भी क्यों ना जितना भी क्षतिग्रस्त लाशें हो, मैं वो सब चीज़ देख के क्या है, मेरे को आदत सी हो गई है, देख देख के आदत सी हो गई है।
हम्म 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 हम्म
तो मेरे मन में ऐसा कोई डर भाव नहीं रहता, ना कुछ नहीं रहता।
हम्म हम्म हम्म
मैं मस्त जाती हूँ, बढ़िया है। और हम लोग को महीने महीने में हम इतना बड़ा काम कर रहे हैं और हमेशा ब्लड से सना हुआ रहता है, ये चीज़ ब्लड से ही वो है, तो ये सब कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो हमको महीने महीने में वहाँ चेकअप होता है हम लोग का, हम लोग को इंजेक्शन लगाया जाता है हेपेटाइटिस का, हम लोग का।
हम्म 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 कि हाइपरटेंशन ना हो।
जी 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 जी, ये सब चीज़ वहाँ ध्यान दिया जाता है।
हम्म अच्छा,
हम लोग सुरक्षित रहेंगे तब तो हम आगे औरों को सुरक्षित रखेंगे मैम।
हाँ, ये बताइए वो जो पहला आपका जो पोस्टमार्टम था उसकी कहानी बताइए एक बार। मैंने सुना है क्योंकि सड़ा गला पांच दिन पुराना लाश निकाला था आपने और उसका पोस्टमार्टम किया था।
पाँच दिन नहीं मैम, एक महीने का, एक महीने का, जो आधी सड़ चुकी थी और आधी सड़ना बाकी था जी, वही वाला लाश निकाले थे।
अच्छा। हम्म हम्म
भिड़ावर का है, दो हज़ार चार की केस है मैम।
हम्म
और ये कुछ पारिवारिक के विवादित ऐसे नॉर्मल मौत ही हुई थी उसकी, लेकिन परिवार विवादित में फिर मरे हुए को खोदा गया, फिर निकाला गया, लेकिन उसका नॉर्मल ही था मौत।
हम्म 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 अच्छा, तो परिवार, समाज क्या बोलता है इस काम को लेकर जो आप कर रही हैं?
जी मैम। जब मैं नए नए ये काम किए तो परिवार में भी बहुत सारी दिक्कतें आई और समाज में भी कई प्रकार के लोग बात करते रहे होंगे।
हम्म हम्म
मेरे को बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता मैम।
हम्म हम्म
लोग तो कई प्रकार की बातें करते हैं कि लड़की नशा करके करती होगी या ये है वो है, कई प्रकार की बातें होंगी, लेकिन मैं इन लोग को ध्यान नहीं देती।
हम्म
मेरा एक काम है, सच्चे काम है, मैं हमेशा निष्ठा से करती ही जाऊंगी।
हम्म
और इन लोग के सामने मैं आज तक बीस वर्ष हो गए रिकॉर्ड तोड़ करके बिना शराब पिए हुए एक कार्य को कर रही हूँ, तो आज समाज में मेरा अच्छा नाम है। और माननीय नरेंद्र मोदी जी मेरे इस काम को सराहा और उन्होंने मुझे <clears throat> Ayodhya बुलाया और प्राण प्रतिष्ठा में मेरे को, मतलब मैं एक दलित फैमिली की लड़की हूँ, लेकिन मेरे को इतना मान सम्मान मिला तो मैं बता नहीं सकती हूँ।
आपके हम्म गई थी प्राण प्रतिष्ठा में? हम्म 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 हम्म
मेरे को इतना सराहा, उन्होंने बुलाया, उनका अति मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ।
हम्म
और अभी राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए भी अभी चयन हुआ है मैम।
नाम आया, क्या बात है। और सबसे पहले Vistaar News बता रहा है कि राष्ट्रपति पुरस्कार मिलने वाला है हमारी संतोषी दुर्गा दीदी को।
<laughs> जी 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 जी
आपका काम ही ऐसा है और मैं समझना चाहूंगी, वैसे तो मैं अंदर जाने से पहले भी दीदी डर रही हूँ।
जी
आप मेरे को देखो कि एकदम रोंगटे खड़े हो गए हैं। मैं तो हिम्मत दिखा रही हूँ क्योंकि आपके सामने खड़ी हूँ, लेकिन डर लग रहा है।
जी जी जी
लेकिन जानना चाहती हूँ कि क्या क्या इक्विपमेंट का वहाँ पर इस्तेमाल होता है, किस तरीके से आप करती हैं, तो चलिए वो भी दिखा दीजिए।
जी
ये हैं आपके पिताजी।
जी जी जी
तो देखिए यही हैं संतोषी दुर्गा जी के पिताजी।
जी
मुकेश भैया दिखाइए कि कैसे इन्हीं से शर्त लगाई थी संतोषी, और शर्त ये थी क्योंकि पिता ने कहा कि बिना शराब पिए, बिना नशे के चीर फाड़ नहीं हो सकता, तो बेटी ने कहा ऐसा कुछ नहीं होता पापा, मैं कर दिखाऊंगी।
जी जी
कितने साल हो गए हैं आपके बीच में नहीं रहे?
बीस साल हो गए हैं।
बीस साल हो गए।
जी
छह बहनें हैं आप लोग, छह बहन हैं आप बताइए जैसे कि, तो फिर सभी की जिम्मेदारी किसने उठाई, परिवार में कोई साथ दिया?
जी जी। नहीं, परिवार ने तो साथ नहीं दिया, ऐसा प्यार दुलार उनका हमेशा था, लेकिन कुछ बहुत ज़रूरी कार्य रहता है, किसी की इच्छा रहती है, किसी को पढ़ाना हो गया, किसी का शादी करना हो गया, इसमें तो बिल्कुल साथ नहीं दिया।
तो आपके बाद की पांच बहनों की जिंदगी किसने संवारी फिर?
जी। <clears throat> हमने ही संवारी अपनी पांच बहन की ज़िंदगी, पढ़ाया लिखाया और उनको अच्छे से शिक्षा दी और अभी अच्छे घर में हमने उनकी शादी भी किए हैं और शादी होके चले गए।
हम्म। हाँ। हम्म।
मैं ये सब ऐसे रख देती हूँ, जो ज़रूरत का सामान मेरे को निकालने का रहता है उसमें मैं निकाल लेती हूँ और इसमें रखती हूँ मैं सबको।
हम्म। हम्म। ये किसके काम आता है? ये शरीर काटने के?
जी, ये हड्डी काटने का काम आता है मैम।
हड्डी भी काटना पड़ता है पोस्टमार्टम में।
जी जी जी, ट्रेकिया से।
एक निकाल दूं या आपका इक्विपमेंट निकाल सकती हूँ ना?
हाँ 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 हाँ, निकाल सकते हो मैम। जी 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 जी
तो इससे कटती है हड्डी। इसको यहाँ रख देती हूँ।
जी जी। ये प्रिकर है, मतलब वो चमड़ी हमको जैसे सिलने का काम आता है तो हम इसको ऐसे पकड़ के इसको ऐसे उठा के चमड़ी को ऐसे हम इससे सिलते हैं।
हम्म।
जी।
और ये क्या है?
<coughs> वो छिन्नी है, हथौड़ी, सिर को फोड़ने से ये छिन्नी ऐसे डाल के सीधा इसमें मारते हैं हम छिलने।
एक बात बताइए, कितना आसान से बता रही हैं, ऐसे रखती हैं और मार देती हैं, आत्मा निकल जाएगी मेरी।
जी जी <laughs> जी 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 जी।
कैसे, मतलब डर और नहीं लगता?
नहीं नहीं नहीं, ऐसे सिर में रख के ना सीधा इसमें हम हथौड़ी ही मारते हैं, वो सिर फोड़ने का।
हम्म। तो उससे तो कहाँ पे रख मारा जाता है?
जी, यहाँ से यहाँ से यहाँ से पूरा ये। जी जी।
यहाँ पे रखे किसी व्यक्ति के और सीधे मार दिए।
<laughs> जी जी जी
बड़ा डरावना है।
जी
आज तक बहुत लोगों का इंटरव्यू करने गई, लेकिन पहले इंटरव्यू में कांप रही हूँ।
जी। <laughs> जी मैम, ये सब वो सामान काटने में आता है, जैसे तिल वगैरह, छोटा सा तिल अंदर अपने रहता है, उसमें सब एक काटने का काम आता है मैम।
ये किसके काम आता है? हम्म। हम्म। अच्छा।
जी जी।
और ये सब।
ट्रेकिया, ट्रेकिया से यहाँ से सब उसी में काम आते हैं ये सब।
हम्म। हम्म।
और जैसे ट्रेकिया, जी जी जी, छोटी पतली वाली, पतली वाली इससे।
अगर गला काटना है तो क्या इक्विपमेंट यूज होता है? अच्छा, सब साइज के अलग अलग चाकू हैं।
जी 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 जी, अलग अलग हैं। जो जैसे
इसको क्या बोलते हैं, चाकू ही बोलते हैं या कुछ अलग नाम दिया गया है?
जी, छोटे पत्ती ऐसे जी, जो ट्रेकिया इसमें काट के गले का नड्डा से देखना पड़ता है सब कि हड्डी टूटा है, जैसे सुसाइड वाला हो गया तो उसको बारीकी से देखना पड़ता है कि वहाँ की हड्डी टूटा है कि नहीं, सब देखना पड़ता है मैम।
छोटे, अच्छा। हम्म। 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 और जैसे किसी व्यक्ति की मौत एक्सीडेंट से हुई है तो सबसे पहले क्या पता लगाते हैं उसमें, एक्सीडेंट में?
जी। वही कि कहाँ कहाँ चोट लगा है।
हाँ।
जी, अब मतलब हड्डी टूटी है नहीं, हाथ पैर कहाँ फ्रैक्चर आया है, सबसे ज़्यादा कहाँ लगा है।
हम्म। हम्म। ये क्या है?
<coughs> वो चमड़ी खींचने में काम आता है हमको। जैसे एकदम नाजुक चीज़ कुछ रहता है ना मैम, अंदर का हमको निकालना है जी, तो इसमें फंसा के हम लोग अंदर से निकाल लेते हैं।
अच्छा।
जैसे छोटी आंत बड़ी आंत, उसको हम वहाँ से फिट करके निकाल लेते हैं।
हम्म। और ये कुछ अलग सा दिख रहा है मेरे को।
जी, वो जैसे महिलाओं का कुछ अंदर चेकअप करने का रहता है तो यहाँ वो लगा के चेक किया जाता है।
हाँ, अच्छा, कितनी महिला, कितने पुरुष कब तक पोस्टमार्टम कर दी हैं?
जी। वही बारह सौ से अधिक ही हो गए मैम।
ज़्यादा महिलाओं का संख्या था या फिर
नहीं, महिलाओं का संख्या कम है, पुरुषों का ज़्यादा है।
पुरुषों का संख्या ज़्यादा है?
जी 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 <clears throat> जी।
ठीक है। तो मर्चरी रूम में जब शव आता होगा तो एक बार चेक करने भी आना पड़ता होगा, और पोस्टमार्टम की जो पूरी प्रक्रिया वो यहीं पे होती है।
जी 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 जी। यहाँ क्या है, रखने का साधन नहीं है मैम, यहाँ लाइट भी नहीं है, अभी यहाँ वायरिंग भी नहीं गया है।
हम्म हम्म
एक एक तो धमतरी रोड में जंगल में है ये ना, तो थोड़ा लाइट का प्रॉब्लम है, तो यहाँ शव को नहीं रखते हैं फिलहाल, वहीं रखते हैं हम लोग, ड्रेसिंग रूम के साइड में रखते हैं और वहाँ रात भर रखा जाता है और वहाँ पुलिस तैनात रहती है लाश के बीच में।
हम्म हम्म दिक्कत होता है। हम्म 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 हम्म
और यहाँ तो जंगल में नहीं रह सकते ना मैम, ना पानी का सुविधा ना लाइट का सुविधा, कुछ भी नहीं है यहाँ।
लेकिन पोस्टमार्टम यहीं होता है।
जी जी, लेकिन पोस्टमार्टम सुबह ही यहाँ किया जाता है।
तो देखिए, बहुत मुश्किल होता है, और जब अंदर जाओ और उसको समझो, कोई चाकू है जिससे गला कट रहा है तो कोई चाकू उससे हाथ कट रहा है, हड्डी कट रहा है, मतलब आप सोच रहे हैं कि ये सोचना भी बहुत डिफिकल्ट है। लेकिन ये महिला कितने शवों के पोस्टमार्टम करती हैं और इनसे पचास बार पूछ चुकी हूँ, बता दीजिए अगर थोड़ी भी डरती हूँ तो, लेकिन बार बार हंसे जा रही हैं और बोल रही हैं डर किस बात का, डर तो मेरे को लगता ही नहीं है। एक हथौड़ा दिखाई, हथौड़ा दिखा के बोलती हैं ऐसे रखती हूँ सर फोड़ देती हूँ सीधे। मैं बोल रही हूँ क्या बोल रही हैं आप, तो इनको डर तो वैसे भी नहीं लगता। एक बात बताइए, आप परमानेंट है यहाँ पर या फिर आप ऐसे ही काम कर रहे हैं?
नहीं, यहाँ तो मैं जे डी एस ग्रुप से ही काम कर रही थी मैम।
हाँ।
अभी पिछले मंथ से कलेक्ट्रेट से आदेश आया है कि इनका किया जाए बोल के, लेकिन अभी कोई आश्वासन नहीं है ना, अभी किए भी नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
और वही मैं शासन से चाहती हूँ कि किसी का।
आपको परमानेंट कर दिया जाए।
जी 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 जी।
कितने साल से यहाँ पर आप कौन से ग्रुप के माध्यम से काम कर रही हैं बताइए आप?
यहाँ जे डी एस ग्रुप के।
जे डी एस ग्रुप के माध्यम से।
जी जी जी।
कितने साल से जे डी एस ग्रुप के माध्यम से काम कर रही हैं?
अब बीस वर्ष तो हो ही गए हैं मैम।
बीस वर्ष हो गया और अब तक आपको परमानेंट नहीं किया गया, सिर्फ आश्वासन मिल रहा है।
जी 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 जी, नहीं किया गया, आश्वासन मिल रहा है, सही बात।
तो देखिए, Vistaar News आपका अपना चैनल है और विश्वास करिए कि आपका अपना चैनल है।
जी जी
हम कोशिश करेंगे ये बात हम सरकार तक पहुंचाएं, स्वास्थ्य मंत्री तक पहुंचाएं कि जल्द से जल्द आपको परमानेंट कर दिया जाए।
जी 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 जी
तो देखिए स्वास्थ्य मंत्री जी श्याम बिहारी जायसवाल जी, परमानेंट करिए इनको जल्दी।
जी जी जी
बारह सौ से ज्यादा पोस्टमार्टम कर चुकी हैं और लगातार कर रही हैं, डर नहीं रही हैं, और ऐसी महिला को सम्मान तो मिल रहा है।
जी
थोड़ा देर पहले ऑफ कैमरा इन्होंने कहा कि मैडम सम्मान तो बहुत मिला, लेकिन सम्मान का क्या करेंगे, मेरे बच्चों को बेहतर भविष्य मिल सके, ये उनकी कोशिश है कि उनके बच्चों को बेहतर भविष्य मिल सके और ये काम उन्हें ना करना पड़े।
जी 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 कि मेरे बच्चे को अच्छा से मैं पढ़ा लिखा सकूं।
हम्म हम्म
और जीवन में तो मैंने हमेशा मतलब एक ऐसा छोटा सा गांव है, लेकिन ना मैं बोलते बोलते मेरा आंख भी भर जाता है कि शायद कोई अच्छे मेरे पूर्वजों का प्रतापी फल है जो मेरे को मेरे पिताजी थ्रू मतलब आशीर्वाद भी मिल रहा है। और सब सज्जन कई प्रकारों का समाजवादी समाज लोगों का भी मुझे अभी प्यार भी मिल रहा है, आशीर्वाद भी मिल रहा है। और मैं अभी मंदिर भी गई थी प्राण प्रतिष्ठा के लिए और अभी राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए भी सम्मानित होंगी। लेकिन बस शासन प्रशासन से यही कहना चाहती हूँ कि सम्मान से कोई पेट नहीं भरता है, इसीलिए मेरे को ना मेरा रेगुलर नियुक्ति करने की कोशिश करिएगा, और ताकि मैं अपने बच्चों को अच्छा से उनका भविष्य दे सकूँ। बस यही चाहती हूँ मैं।
हमारी भी अब बिल्कुल रोइए मत, देखिए अभी पूरे प्रोसीजर में डरी नहीं, बता रही थी कि मैं इतनी हिम्मत रखती हूँ।
जी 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 जी।
जैसे अब तक हिम्मत रखा है आगे भी रखिए, अच्छा होगा, विश्वास रखिए।
जी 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 जी।
क्या सपना देखिए संतोषी जी, चलिए बताइए मेरे को कि अपनी बेटी है आपकी परी, क्या बनाना चाहती हैं परी को?
मेरी बेटी हमेशा, मैं पूछती हूँ ना, जब भी पूछती हूँ बड़ी होके क्या बनोगी, वो हमेशा बोलती है मम्मी मैं डॉक्टर ही बनूंगी बोलती है। तो मैं ना मेरे आँख से आंसू भी आ जाते हैं कि मेरी बेटी इस टाइप की सोचती। और कभी भी मैं कहीं भी जाऊंगी ना तो हमेशा मेरे को कोई चीज़ का वो डिमांड नहीं करती, बस एक ही चीज़ बोलती है कि डॉक्टर शेप लाना माँ, मैं डॉक्टर ही बनूंगी बोलती है। उसके पास खिलौना इतना सारा है पूरा, डॉक्टर शेप ही मंगाती है वो। तो मैं मैं गर्व भी महसूस करती हूँ और खुश भी होती हूँ कि मेरी बच्ची ये बनना चाहती हूँ बोलती है, तो उनका सपना तो मेरे को पूरा करना ही है ना कोई भी हालत से।
हम्म,
जी। और उनके पढ़ाई लिखाई के लिए बहुत खर्चा भी होता है और आप सोच सकते हो, इसीलिए ज़्यादा नहीं कुछ प्रशासन से बस वही कहना चाहती हूँ, जिस पोस्ट में अभी मैं वही कार्य कर रही हूँ, कार्यरत हूँ, वहीं मेरे को
परमानेंट कर दिया जाए।
परमानेंट किया जाए।
बिल्कुल, और हम भी इनके तरफ से गुजारिश कर रहे हैं सरकार से कि सरकार जल्द से जल्द इस पर फैसला ले और संतोषी दुर्गा जी जैसी और भी महिलाएं हैं और इन्हें परमानेंट किया जाए, और साथ ही जो भी महिला लगातार अच्छा काम कर रही है उन्हें वो सम्मान और वो दर्जा मिलना चाहिए।
जी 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 जी
और इसी की आवाज़ उठाने संतोषी जी मैं आई हुई हूँ आपके पास।
जी जी
देखिए, कोई भी काम छोटा नहीं होता, कोई भी काम बड़ा नहीं होता, काम काम होता है और काम को जो निभाता है व्यक्ति, जो काम को समझता है, उसी व्यक्ति को कहते हैं ना कि मंजिल उसके कदमों तक जरूर पहुंचेगी जिनके हौसलों में बुलंदियां हैं।
जी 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 बड़ा नहीं जी, काम जी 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 जी। बुलंदियाँ हैं। जी मैम, जी, जी।
तो अभी तक इतनी खिलखिला रही थी, आपका चेहरा उदास देख के मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है, तो मुस्कुराते हुए अब जवाब दे दीजिए।
<chuckles> जी, जी।
ये बताइए कि
वो कभी-कभी कभी-कभी मेरी प्रशासन के आंसू है वो, मतलब उन तक पहुंचाना चाहती हूँ कि मेरे दिल में भी कुछ है, बच्चों के लिए कुछ है और अपने देश के लिए भी कुछ है।
हम्म
और मैं भी उनको, हर एक महिलाओं को बोलना चाहती हूँ कि उनके हाथ में सब कुछ है, अगर चाहे तो वो चोटी को भी नीचे ला सकती हैं।
हम्म क्या बात है।
जी।
ये बताइए, थोड़ा देर पहले बता भी रही थी, रामलला दर्शन के लिए आपको आमंत्रित किया गया था, जब राम जी की प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी तो आपको बुलाया गया, गई थी आप?
जी। जी, जी, जी। जी, जी। जी, मैं गई थी।
कैसा लगा था, कैसा अनुभव था?
मैं तो अपने सपनों में भी नहीं सोची थी कि ऐसा सुनहरा पल मेरे जीवन में आएगा, लेकिन अ, ये सुनहरा पल मेरा जीवन में आया तो मैं दुनिया की सबसे भाग्यशाली वो बेटी हूँ अपने छत्तीसगढ़ की, अपनी भारत की, जो वो सौभाग्य मुझे कांकेर जिला में एक ही महिला को मिलना मतलब मायने रखता है।
हम्म <laughs> बहुत बड़ी बात है।
तो इसीलिए मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ। मैंने तो सपनों में नहीं सोचा था, लेकिन मेरा जीवन सार्थक हो गया। मैं रामलला की साक्षी बनी और वहाँ गई, उनका दर्शन करी और यो मैं रहूँ या ना रहूँ, लेकिन युगों युगों तक मेरा नाम नरहरपुर में रहेगा।
क्या बात है, ये बहुत अच्छी बात की है इन्होंने कि मैं रहूं या ना रहूं मेरा नाम हमेशा रहेगा।
<laughs> जी, जी, ना, जी, जी, जी। जी, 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 जी।
और हर महिला को यही करना है कि काम ऐसा करो कि आपके जाने के बाद भी आपकी जय जय हो।
जी। जी, जी। जी मैम, करो जी। पहचान, जी, पहचान बन जाए ऐसे।
हाँ, तो ये बताइए कैसा लगा आज हम लोग आज आपसे मिलने आए, आपसे बातचीत की, तो पहले भी इंटरव्यू दी होंगी और आज इंटरव्यू हुआ, तो आज इंटरव्यू जैसा लग रहा था या ऐसा लग रहा था कि कोई अपना मिलने आया है?
जी मैम, जी, जी। आपसे जी, बहुत अच्छा लगा मैम। जी, जी, जी। जी, जी, जी। अपने मिलने आए हैं ऐसा लग रहा था, इसीलिए तो मेरे भाव से आँख से आंसू छलक गए, खुशी के कारण भी छलक गए और प्रशासन को भी बताना दिल से वही चाहती थी कि मेरे बच्चे लोग का भविष्य मैं किस टाइप के और अच्छे उज्जवल उन लोग का भविष्य बना सकूं।
हम्म
और आप आए, मेरे मैं मिली, बहुत मैं मेरे को बहुत अच्छा लगा मैम, आपसे मिल के मेरे को बहुत अच्छा लगा।
हम्म
जी, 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 जी।
तो चलिए अब इसी के साथ मुझे और हमारी बारह सौ से ज्यादा पोस्टमार्टम कर लेने वाली संतोषी दुर्गा जी को दीजिए इजाजत और खबरों की लगातार अपडेट्स के लिए आपको देखते रहना है Vistaar News.
<chuckles> जी। जी। जी, जी।
बोलिए Vistaar News देखते रहिए, क्योंकि Vistaar News है आपका अपना चैनल।
Vistaar News देखते रहना आप। जी, क्योंकि Vistaar News है आपका अपना चैनल।